Hello friends, welcome back to Passionate for cars, we talk automobiles here. आज आप देख रहे हैं Ford EcoSport. ये अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये Trend Variant है EcoSport का। EcoSport में आपको पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन ऑप्शन मिलेंगे। पेट्रोल में 1.2 सीसी इंजन ऑप्शन मिलेगा और डीजल में 1.5 सीसी इंजन ऑप्शन मिलेगा। बट EcoSport में आपको कोई भी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन नहीं मिलेगा, इसमें सिर्फ आपको मैनुअल ट्रांसमिशन का ही ऑप्शन मिलेगा। अगर प्राइसिंग की बात करें तो रेंज शुरू होती है nine lakh thirteen thousand rupees से और टॉप मॉडल की प्राइस है thirteen lakh seven thousand rupees और ये Trend Variant की प्राइस है ten lakh fifty five thousand rupees. ये मैंने सारी ऑन रोड प्राइस बताई है, ये प्राइस वेरी करेगी सिटी टू सिटी। वारंटी की बात करें तो EcoSport में आपको तीन साल या फिर एक लाख किलोमीटर की वारंटी मिलेगी, which ever is earlier. आप इसे एक्सटेंड भी कर सकते हैं at the time of purchase. और फ्रंट से कुछ गाड़ी ऐसी दिखती है, इसमें आपको हेलोजन हेडलैम्प दिए हुए हैं और नीचे आपको फॉग लैम्प और टर्न इंडिकेटर एक ही यूनिट में दिया हुआ है। और यहाँ से खोलेंगे इंजन कंपार्टमेंट। आइए मैं आपको इसका दिल दिखाता हूँ EcoSport का। और यहाँ पे मिलता है आपको 1500 सीसी फोर सिलेंडर इंजन और ये प्रोड्यूस करेगा 99 bhp और 215 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और हम भारतीयों का सबसे पसंदीदा सवाल ए के ए कितना देती है, तो फोर्ड क्लेम कर रहा है 21.7 किलोमीटर पर लीटर का और इसमें आपको 52 लीटर की फ्यूल टैंक मिलेगी। EcoSport में आपको सेवन कलर ऑप्शन मिलेंगे चूज़ करने के लिए। मैं उनके नाम बता देता हूँ आपको: ruby red, Oxford white, moon dust silver, deep impact blue, absolute black, smoke grey और वाइट गोल्ड। ये अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये स्मोक ग्रे कलर देख रहे हैं। EcoSport के सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में आपको इंडिपेंडेंट मैकपर्सन सस्पेंशन मिलेगा और रियर में आपको semi independent twist beam type suspension मिलेगा। और ये आप बी एस सिक्स गाड़ी देख रहे हैं, भारत स्टेज सिक्स। और आप एक तरीके से कह सकते हैं कि फोर्ड ने ही ये ट्रेंड शुरू किया है सब फोर मीटर में कॉम्पैक्ट एसयूवी का। और इसकी सक्सेस देखने के बाद ही काफ़ी कार मैन्युफैक्चरर्स इसे अपनाया था और आज सब फोर मीटर में काफ़ी कॉम्पैक्ट एसयूवीज आ रही है, आप सब जानते ही है। और EcoSport को पहली बार 2003 में मैक्सिको में लाया था और एज अ 2004 मॉडल ये पहली बार 2004 में लॉन्च हुई थी। मैं अराउंड the globe की बात कर रहा हूँ, वर्ल्ड में ये पहली बार 2004 में इंट्रोड्यूस हुई थी। चलिए तो फिर इसके एक्सटीरियर डायमेंशन की बात कर लेंगे। लेंथ मिलती है three double nine eight M M, width मिलती है one seven six five M M, height मिलती है one six four seven M M और इसका व्हील बेस है two five one nine M M का। और इसमें आपको अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है टू हंड्रेड एम एम का। और इसका कर्व वेट अप्रॉक्स मैं बता रहा हूँ one two double seven K G और इसका टर्निंग रेडियस है फाइव पॉइंट थ्री मीटर का।
और EcoSport की असेंबली आज इंडिया, रशिया, ब्राज़ील, थाईलैंड और चाइना में होती है। और यहाँ पे ये आप देख रहे हैं कैप व्हील, इस मॉडल में आपको अलॉय व्हील नहीं मिलेंगे। अगर टायर साइज़ की बात करें तो two zero five slash sixty R sixteen के टायर मिलेंगे। फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलेगी आपको और यहाँ रियर में आपको ड्रम ब्रेक मिलेगी। चलिए फिर सेफ्टी के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस मॉडल में आपको two airbag, seat belt warning, A B S, anti lock braking system, E B D, electronic brake force distribution, engine immobiliser, central locking और चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिलेगा आपको। और एक आप अच्छे से लुक ले लीजिए पीछे से गाड़ी का। और यहाँ इसका स्पेयर व्हील पीछे लगा हुआ होता है। जो अमेरिका में EcoSport आती है उसमें स्पेयर व्हील नहीं देते। इसमें भी आपको कैप व्हील ही दिया हुआ है। और, और अगर आप इसका कवर लेना चाहते हैं तो आपको एक्सेसरीज में वो मिल जाएगा। मेरे हिसाब से मैं बता रहा हूँ, अप्रॉक्स आपको वो इलेवन थाउजेंड के करीब इसका कवर मिल जाएगा। चलिए तो फिर इसकी बूट खोल कर देखेंगे। और यहाँ से आप बूट खोल पाएंगे, देखिए मैं बताता हूँ, यहाँ से खोल पाएंगे इस तरह से। ये इस तरह से यहाँ साइड में खुलता है इसका बूट, ऊपर की तरफ नहीं खुलता। तो एक आप अच्छे से लुक ले लीजिए इसका बूट का। तो यहाँ पे आपको 352 लीटर की बूट स्पेस मिलेगी। और यहाँ साइड में आपको कुछ स्पेस दी हुई है, यहाँ पे भी दी हुई है। और यहाँ पर रियर पार्सल ट्रे आती है, यहाँ भी नहीं रखी हुई, बंद कर देंगे इसे। आइए रियर डोर खोलकर देखेंगे। तो यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट पे ये प्लास्टिक फिनिश दी हुई है और ये ग्रैब हैंडल यहाँ पे नॉर्मली बंद होता है। देखिए इसमें ये जगह दी हुई है, एक ग्रैब हैंडल ही है। और ये पावर विंडो का स्विच दिया हुआ है यहाँ पे। और ये डोर को अनलॉक करने के लिए। और यहाँ नीचे बॉटल होल्डर और एक स्पीकर दिया हुआ है। और यहाँ पे आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए हुए और ये फैब्रिक सीट्स दी हुई है, आप देख लीजिए। आइए अंदर बैठ जाएंगे गाड़ी के। तो यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल दिया हुआ है हुक के साथ। यहाँ पे भी सामने की तरफ को ड्राइवर और यहाँ पीछे की तरफ भी आपको दिया हुआ है ग्रैब हैंडल हुक के साथ। और यहाँ अच्छी स्पेस है, आप देखिए मेरी हाइट फाइव इलेवन है, फिर भी इसमें यहाँ जगह बच रही है। और ये पीछे से ऐसे स्कूप किया हुआ है, तो स्पेस है यहाँ पे। और यहाँ पे ये पॉकेट दिया हुआ है को ड्राइवर के पीछे, को पैसेंजर के सीट के पीछे। और यहाँ से ऐसा दिखता है इसका डैशबोर्ड। आइए आगे चलकर देखेंगे। और यहाँ अभी अपन खोल रहे हैं ड्राइवर साइड डोर। और ये टू टोन में यहाँ डोर दिया हुआ है। और ये आर्मरेस्ट पे प्लास्टिक फिनिश और ये ग्रैब हैंडल और ये चार पावर विंडो के स्विचेस यहाँ दिए हुए हैं।
और ये जॉयस्टिक साइड व्यू मिरर को एडजस्ट करने के लिए, और ये विंडो लॉक करने का बटन। इसमें आपको रिट्रैक्टेबल नहीं मिलेगा, वो हाथ से ही बंद करना पड़ेगा साइड व्यू मिरर का। और ये लॉक और अनलॉक बटन, और ये डोर को अनलॉक करने के लिए यहाँ ट्वीटर दिया हुआ है, और यहाँ नीचे बॉटल होल्डर और कुछ स्पेस, और यहाँ आपको मैनुअल हाइट एडजस्टर दिया हुआ है। ऐसी दिखती है इसकी चाबी। एक आपको सिंपल की मिलेगी और एक इस तरह से की मिलेगी। लॉक अनलॉक का बटन दिया हुआ है, इसे चालू कर लेंगे। मैं माफ़ी चाहूँगा अगर कैमरा थोड़ा हिलेगा तो, एक हाथ से थोड़ी दिक्कत होती है। ये हो गई स्टार्ट। और ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर अभी आप देख रहे हैं, ये काफ़ी इजी टू ऑपरेट है और सिंपल है। ये शो करेगा trip meter, average fuel consumption, average speed, distance to empty, clock, low fuel level warning और डोर हज़ार वार्निंग भी ये आपको दिखाएगा। और यहाँ पे ये लाइट्स के कंट्रोल दिए हुए हैं, और यहाँ पे ये वाइपर्स के कंट्रोल, और यहाँ पे ये लाइट्स के कंट्रोल दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ नीचे कुछ स्पेस दी हुई है, और ये टच स्क्रीन सिस्टम, और ये सपोर्ट करेगा GPS, global positioning system, USB, aux, Bluetooth, MP3 playback, AM FM radio ये सपोर्ट करेगा। और ये काफ़ी ब्राइट स्क्रीन है और ये आपको टाइम भी शो कर रहा है। और यहाँ से आप ये साउंड के लिए आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, लेफ़्ट राइट, आगे या पीछे, जहाँ पे भी आपको ये रखना हो। ये क्लॉक दी हुई है। ओवरऑल ये मुझे काफ़ी पसंद आई डिस्प्ले, और काफ़ी सेंसिटिव भी है, इतना आपको हार्ड नहीं प्रेस करना पड़ रहा। इसमें आप वाईफाई भी कनेक्ट कर सकते हैं अपना। यहाँ म्यूज़िक दिया हुआ है और यहाँ पे नीचे बटन्स दिए हुए हैं, ये प्रेस करेंगे डायरेक्ट आप होम बटन पे आ जाएंगे और यहाँ से वॉल्यूम प्लस माइनस कर पाएंगे। यहाँ से आप ट्रैक चेंज कर पाएंगे गाने के वगैरह। और यहाँ नीचे दो एसी वेंट दिए हुए हैं, ये पार्किंग लाइट का बटन दिया हुआ है, और यहाँ नीचे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दिया हुआ है। यहाँ से फ़ैन की स्पीड प्लस माइनस होगी, यहाँ से आप टेम्परेचर प्लस माइनस कर पाएंगे। और ये मैक्सिमम एसी का बटन दिया हुआ है इंस्टेंट कूलिंग के लिए, एसी ऑन ऑफ का बटन भी दिया हुआ है। और यहाँ अलग अलग मोड्स दिए हुए हैं। और ये ऑटो एसी का बटन इस तरह से आप बंद करेंगे। और यहाँ नीचे आपको दो यूएसबी के पॉइंट दिए हुए हैं और कुछ स्पेस, और यहाँ पे भी कुछ स्पेस दी हुई है। और ये 12 वोल्ट का आउटलेट पॉइंट, और यहाँ 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन दिया हुआ है।
और यहाँ ये हैंड ब्रेक दी हुई है, ये दो बॉटल होल्डर, यहाँ कुछ स्पेस दी हुई है और पीछे भी एक बॉटल होल्डर दिया हुआ है और यहाँ पे भी स्पेस दी हुई है। ये ग्लव बॉक्स दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, अच्छा है, बंद कर देंगे इसे। और यहाँ को ड्राइवर के लिए आपको सनशेड पे सिर्फ मिरर दिया हुआ है, बंद कर देंगे इसे। और ये रियर व्यू मिरर यहाँ दिया हुआ है। और यहाँ आपको फ्रंट में रीडिंग लाइट्स दी हुई है। और यहाँ ड्राइवर साइड आपको सनशेड पे सिर्फ कुछ नहीं दिया, सिर्फ सनशेड दिया हुआ है। चलिए तो वीडियो को यार मैंने देखा हुआ है काफ़ी लोग वीडियोस देखते हैं पर Subscribe नहीं करते, प्लीज़ Subscribe कीजिए। If you like my video or find it informative, then please do subscribe to my channel and share this video with your friends and family. And please like our page on Facebook and follow us on Instagram. Peace.